Here students, now see the J part. Name the month in which these festivals fall. Festival का मतलब क्या होता है बेटे? जैसे कोई त्योहार, जैसे हम दिवाली सेलिब्रेट करते हैं, रक्षाबंधन, होली, ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं? फेस्टिवल। तो इसमें ये कुछ फेस्टिवल आपको गिवन है और आपको बताना है कि ये कौन से मंथ में आते हैं, ठीक है। तो रिपब्लिक डे, रिपब्लिक डे जो है वो कब आता है बेटे? वो आता है जनवरी में। और डेट कौन सी है रिपब्लिक डे की? 26 जनवरी। Okay, so you can write here 26 January. Independence Day, Independence Day कब आता है? अगस्त में, ठीक है। तो कौन से अगस्त में आता है? 15 अगस्त। Okay, then Gandhi Jayanti, Gandhi Jayanti तो अभी अभी गई है और आपने सेलिब्रेट भी की थी, है ना। तो गांधी जयंती कब होती है? 2 अक्टूबर। Now teachers day, teachers day कब होता है? You all celebrated the teachers day, तो डेट मैं नहीं लिखूंगी, डेट आप खुद लिखेंगे, ठीक है। सितंबर के मंथ में होता है टीचर्स डे। चिल्ड्रंस डे नवंबर में होता है, ये भी आपके लिए मैंने छोड़ दिया। तो डेट आपने इन दोनों की खुद लिखनी है। दिस इज योर होमवर्क कि इन दोनों की डेट क्या है। मंथ मैंने लिख दिया, चिल्ड्रंस डे नवंबर में आएगा, टीचर्स डे सितंबर में। ओके स्टूडेंट, तो आपने इसकी डेट फिल करनी है। दिस इज योर होमवर्क। आज के लिए इतना ही बेटे। और के पार्ट भी आपने नहीं करना, क्योंकि ये क्वेश्चन भी आपका कैलेंडर के ऊपर बेस्ड है और सबकी बुक में कैलेंडर डिफरेंट डिफरेंट है, ठीक है। तो इसको भी आप क्रॉस कर दीजिए। कल हम कंटिन्यू करेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड के साथ। आज के लिए इतना ही।